नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों। Ganga Vilas क्रूज के अटकने की खबर अफवाह। महागठबंधन सरकार की बजट सत्र की तारीख तय। अब Bihar में मरीज के इलाज में नहीं होगी लापरवाही, बने अड़तीस कंट्रोल रूम। शरद यादव के अस्थि कलश का यहां दर्शन कर सकेंगे आम लोग। ऋषभ पंत ने अपने जान बचाने वालों के नाम का किया खुलासा। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Ganga Vilas क्रूज के अटकने की खबर अफवाह। बीते दिन ऐसी खबर निकलकर सामने आ रही थी कि लग्जरी Ganga Vilas क्रूज Bihar के छपरा में अटक गया था। बता दें कि यह खबर महज अफवाह थी। इस बात की पुष्टि Inland Waterways Authority of India के द्वारा की गई है। दरअसल Inland Waterways Authority of India के चेयरमैन संजय बंदोपाध्याय ने Ganga Vilas क्रूज के बारे में जानकारी देते हुए बताया कि Ganga Vilas क्रूज अपने तय कार्यक्रम के अनुसार पटना पहुंचा। उन्होंने कहा कि जहाज के छपरा में फंसने की खबर में बिल्कुल भी कोई सच्चाई नहीं है। पोत आगे भी अपने निर्धारित समय के अनुसार अपनी यात्रा को जारी रखेगा। टीकाकरण में Bihar तीसरे पायदान पर। बीते दिन कोरोना से बचाव के लिए दिया जाने वाला टीकाकरण का दो साल पूरा हो गया। इस अवसर पर भारत सरकार के द्वारा आंकड़ा जारी किया गया है, जिसमें यह पाया गया है कि Bihar टीकाकरण के मामले पर तीसरे पायदान पर स्थित है। Bihar ने टीकाकरण के मामले में गुजरात, मध्य प्रदेश, पश्चिम बंगाल, राजस्थान और तमिलनाडु को पीछे छोड़ दिया है। जानकारी के लिए बता दें कि जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार Bihar में सात करोड़ बीस लाख चौरासी हजार डोज टीका का महिलाओं को दिया गया है, तो वहीं छह करोड़ बिरानवे लाख तिरालीस हजार डोज टीका का पुरुषों को दिया गया है। वहीं सूची में पहले नंबर पर उत्तर प्रदेश और दूसरे नंबर पर महाराष्ट्र है। महागठबंधन सरकार की बजट सत्र की तारीख तय। महागठबंधन सरकार की बजट सत्र की तारीख तय हो गई है। बता दें कि तय की गई तारीख के अनुसार इस बजट सत्र की शुरुआत 27 फरवरी से होगी, जो कि 5 अप्रैल तक चलेगी। इस दौरान 21 बैठक होने की संभावना है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस बजट सत्र के दौरान महागठबंधन सरकार की भावी योजनाओं और अब तक राज्यों में किए गए विकास कार्यों के साथ चल रही योजनाओं की विस्तार से जानकारी दी जाएगी और साथ ही दो हजार तेईस चौबीस वित्तीय बजट पेश किए जाने की संभावना है। मालूम हो कि राज्य में भाजपा के विपक्ष में आने के बाद यह पहला बजट सत्र होगा। Bihar सरकार ने पुआल जलाने वाले किसानों के लिए लिया फैसला। वैसे किसान जो पुआल का जलाने का काम करते हैं उनके लिए Bihar सरकार के द्वारा बड़ा फैसला लिया गया है। बता दें कि बीते दिन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा धान खरीद की समीक्षा बैठक करते हुए यह फैसला लिया गया है कि पुआल जलाने वाले किसानों से Bihar सरकार धान की खरीद नहीं करेगी। बता दें कि इसके लिए अधिकारियों को निर्देश देते हुए कहा गया है कि वे किसानों को इस बात की जानकारी दे और उन्हें पुआल नहीं जलाने के लिए प्रेरित करे और साथ ही उन्हें इससे होने वाली हानि से भी अवगत कराए। मुख्यमंत्री ने निर्देश दिया है कि सोशल मीडिया के माध्यम से प्रचारित करवाया जाए।
पटना के BloodMan Arunesh को मिला राष्ट्रीय युवा पुरस्कार। पटना के BloodMan Arunesh कुमार को कोरोना संक्रमण के पहले लहर के दौरान लोगों को मदद पहुंचाने, रक्तदान के क्षेत्र में विशिष्ट योगदान देने, पर्यावरण और वेस्ट मैनेजमेंट के क्षेत्र में किए गए सामाजिक कार्य और एनिमल केयर क्षेत्र में किए गए कार्य को लेकर कर्नाटक के हुबली में आयोजित राष्ट्रीय युवा महोत्सव में खेल मंत्री अनुराग ठाकुर, कर्नाटक के सीएम बसवराज बोम्मई और केंद्रीय मंत्री थावर चंद गहलोत के द्वारा राष्ट्रीय युवा पुरस्कार से सम्मानित किया गया। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस महोत्सव का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा किया गया। बताते चले कि राष्ट्रीय पुरस्कार Bihar के किसी युवा को वर्ष 2015 के बाद दी गई है। अब Bihar में मरीज के इलाज में नहीं होगी लापरवाही, बने अड़तीस कंट्रोल रूम। अब Bihar में मरीजों के इलाज में लापरवाही नहीं चलेगी और न ही ओपीडी और इमरजेंसी में डॉक्टरों का असमय आना जाना होगा। दरअसल मुख्यमंत्री डिजिटल योजना के तहत राज्य में अड़तीस कंट्रोल रूम का निर्माण किया गया है ताकि जिलों के एपीएचसी से लेकर सदर अस्पतालों तक पर नजर रखी जा सके। बता दें कि अब डॉक्टरों के अस्पताल में आने जाने का समय, कितने मरीजों को देखा गया, उसकी संख्या जैसी जुड़ी पल पल की जानकारी पटना स्थित मुख्यालय को मिलती रहेगी। इसके साथ ही अब लोगों को अप्रैल माह से अस्पतालों से जुड़ी सभी जानकारी घर बैठे बैठे ही मिलने लगेगी। मालूम हो कि इस योजना के तहत स्वास्थ्य सुविधाएं डिजिटल तकनीक के माध्यम से राज्य के लोगों तक पहुंचाई जाएगी। भारत पाक युद्ध के 50 साल बाद स्वर्णिम विजय वर्ष का इस दिन साक्षी बनेगा Bihar. Bihar 1971 के भारत पाक युद्ध के 50 साल बाद स्वर्णिम विजय वर्ष का रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह की उपस्थिति में साक्षी बनेगा। बता दें कि स्वर्णिम विजय वर्ष के मौके पर 18 मार्च को पटना के बापू सभागार में एक कार्यक्रम आयोजित किया गया है, जिसमें रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह भी शामिल होंगे। इसलिए वे 18 मार्च को Bihar की राजधानी पटना आ रहे हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस दौरान राजनाथ सिंह की उपस्थिति में Bihar झारखंड के शहीद परिवारों की वीर नारियों को सम्मानित किया जाएगा। इस अवसर पर राजनाथ सिंह के अलावा Bihar और झारखंड के राज्यपाल, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ, थलसेना प्रमुख, केंद्र तथा राज्य स्तर के गणमान्य अतिथि, अधिकारी और राजनेता भी मौजूद रहेंगे। मालूम हो कि इस कार्यक्रम में भाग लेने के लिए लगभग 3000 विशिष्ट लोगों को आमंत्रण पत्र भेजा गया है। शरद यादव के अस्थि कलश का यहां दर्शन कर सकेंगे आम लोग। समाजवादी नेता और पूर्व केंद्रीय मंत्री शरद यादव के पुत्र शांतनु और पुत्री सुभाषिनी के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार शरद यादव का अस्थि कलश आम लोगों के दर्शन के लिए मधेपुरा लाया जाएगा, यानी कि अब आम लोग भी शरद यादव के अस्थि कलश का दर्शन कर सकते हैं। वहीं मिली जानकारी के अनुसार आम लोगों के दर्शन करने के बाद शरद यादव के अस्थि कलश को जमीन में दबा दी जाएगी। बता दें कि शरद यादव की इच्छा अनुसार उनके अस्थियों को दो कलश में संग्रह किया गया है, जिसमें से एक कलश को उनके दाह संस्कार वाली जगह पर स्थापित किया गया है, तो वहीं दूसरे कलश को उनकी कर्मभूमि मधेपुरा में स्थापित किया जाएगा। दरअसल शरद यादव का मानना था कि अस्थियों को नदी में बहाने से नदी प्रदूषित होती है। यही वजह है कि उनके अस्थि कलश को नदी में बहाने के बजाय जमीन में दबाया जाएगा। इसके साथ ही उनकी इच्छा के अनुसार मृत्यु भोज कार्यक्रम के बजाय दिल्ली में एक शोक बैठक का आयोजन किया जाएगा।
Bihar में नक्सल घटनाओं में आई गिरावट। एडीजीपी मुख्यालय जितेंद्र सिंह गंगवार के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार Bihar में नक्सल घटनाओं में कमी आई है। उन्होंने बताया कि साल 2022 में पुलिस के साथ हुए सात मुठभेड़ में तीन नक्सली मारे गए थे और कुल एक सौ बहत्तर नक्सली गिरफ्तार किए गए थे। साथ ही करीब 35 लाख कैश भी लेवी का पकड़ा गया था। उन्होंने बताया कि 2017 में कुल इकहत्तर नक्सली घटना घटित हुई, जो कि 2022 की तुलना में काफी ज्यादा है। दरअसल 2022 में केवल 13 नक्सली घटना ही घटित हुई है। इसी तरह नक्सलियों के द्वारा 2022 में एक ग्रामीण की हत्या की गई थी, जबकि 2017 में नक्सलियों ने कुल 17 ग्रामीणों की हत्या कर दी थी। समाधान यात्रा के तहत आज Arwal और जहानाबाद पहुंचे सीएम नीतीश। Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार आज अपनी समाधान यात्रा के दौरान जहानाबाद पहुंचे, जहां उन्होंने कई योजनाओं का निरीक्षण किया और साथ ही स्थानीय लोगों से बातचीत कर उनकी समस्याओं को सुनी। बता दें कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार सबसे पहले Arwal जिला के ग्राम परसादी इंग्लिश के वार्ड संख्या 12 पहुंचे और वहां सात निश्चय योजना के तहत बनाए गए ग्रामीण पेयजल का निरीक्षण किया। इसके साथ ही उन्होंने जीविका दीदियों से मुलाकात की, प्रोत्साहन राशि दी और सोलर लाइट योजना का भी निरीक्षण लिया। इसके बाद सीएम नीतीश जहानाबाद पहुंचे, जहां उन्होंने मांदल पंचायत के महादलित टोला में योजनाओं का निरीक्षण किया एवं ग्रामीणों से मुलाकात की और साथ ही जहानाबाद समाहरणालय सभागार में अधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक की। RJD को जेडीयू ने उनके ही अंदाज में दिया जवाब। बीते दिन शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर के द्वारा ट्वीट शेयर करते हुए कहा गया था कि शिक्षित Bihar और तेजस्वी Bihar, जिसके बाद अब उनके इस ट्वीट पर जेडीयू के द्वारा पलटवार करते हुए जेडीयू एमएलसी और पार्टी के मुख्य प्रवक्ता नीरज कुमार के द्वारा एक ट्वीट शेयर किया गया है, जिसमें राजद काल में हुए कार्य से नीतीश सरकार की तुलना करते हुए आंकड़े प्रस्तुत किए गए हैं और साथ ही शिक्षित कुमार शिक्षित Bihar को टैग किया गया है। नीरज कुमार ने आंकड़ा जारी करते हुए बताया कि वर्ष दो हजार तीन से चार में शिक्षा पर तीन दशमलव सात चार फीसदी खर्च होता था और दो हजार इक्कीस बाईस में उन्नीस दशमलव तीन फीसदी। दो हजार पाँच में उच्च शिक्षा में राष्ट्रीय स्तर पर बारह फीसदी छात्र पंजीकरण करते थे, जब जबकि दो हजार इक्कीस बाईस में यह आंकड़ा उन्नीस दशमलव तीन फीसदी हो गया। उन्नीस सौ छियानवे में नब्बे छात्रों पर एक शिक्षक और दो हजार पाँच में एक सौ बाईस छात्रों पर एक शिक्षक होते थे। इसके बाद दो हजार पंद्रह सोलह में यह आंकड़ा छत्तीस बच्चों पर एक शिक्षक हो गया। Prashant Kishore का राज्य और केंद्र सरकार पर हमला। बीते दिन राजनीति रणनीतिकार Prashant Kishore की जनसुराज पदयात्रा का एक सौ सातवां दिन रहा। ऐसे में बीते दिन वे सिधवलिया प्रखंड पहुंचे, जहां उन्होंने राज्य और केंद्र सरकार पर हमला बोलते हुए कहा कि अगर नरेंद्र मोदी के द्वारा पिछले नौ सालों में एक बार भी Bihar के विकास के लिए बैठक की होगी तो मैं अपना जूता सिर पर लेकर घूमूंगा। वहीं नीतीश कुमार महागठबंधन के साथ इसलिए आए क्योंकि उन्हें कहीं न कहीं डर था कि अगर दो हजार चौबीस का लोकसभा चुनाव बीजेपी जीत जाती है तो सबसे पहले Bihar के मुख्यमंत्री को बदलेगी। इसके साथ ही नीतीश कुमार का भाजपा में जाने का रास्ता खुला रहे, इसलिए उन्होंने हरिवंश नारायण को राज्यसभा का उपसभापति बनाकर एक खिड़की खोल रखी है। RJD और जेडीयू का जन्म ही एक दूसरे का विरोध करने के लिए हुआ है।
शिक्षा मंत्री के ट्वीट पर बोले उप मुख्यमंत्री। बीते दिन Bihar के उप मुख्यमंत्री सह पर्यटन मंत्री तेजस्वी यादव ने पर्यटन विभाग की तरफ से नौ वर्ष की डायरी, वॉल कैलेंडर और डेस्क कैलेंडर का लोकार्पण किया। इस दौरान उन्होंने Bihar के शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर के द्वारा किए गए ट्वीट पर मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि मुझे उस ट्वीट के बारे में कोई जानकारी नहीं है, मैंने अभी उसे नहीं देखा है। हालांकि तेजस्वी यादव का यह भी कहना था कि ट्वीट ओपिनियन देने का एक माध्यम है, जरूरी नहीं है कि हर एक ट्वीट पर रिएक्शन दिया जाए। उन्होंने कहा कि लेकिन ये अच्छा है कि शिक्षित है Bihar क्यों ना है। इसके साथ उन्होंने कहा कि Bihar में कई चीजें ऐसी हैं जिसे लोग नहीं जानते, इसलिए Bihar की ब्रांडिंग होना बहुत जरूरी है। ऋषभ पंत ने अपने जान बचाने वालों के नाम का किया खुलासा। 30 दिसंबर 2022 को रुड़की हाईवे के पास टीम इंडिया के विकेटकीपर बल्लेबाज ऋषभ पंत का कार एक्सीडेंट हो गया था, जिसके बाद हाल ही में उन्होंने अपने ट्विटर पर फोटो शेयर करते हुए उन दो नामों का खुलासा किया है और धन्यवाद दिया है जिन्होंने उनकी जान बचाई थी। उन्होंने कहा, हो सकता है कि मैं व्यक्तिगत रूप से सभी का शुक्रिया अदा न कर पाऊं, लेकिन मुझे इन दो नायकों को स्वीकार करना चाहिए जिन्होंने मेरी दुर्घटना के दौरान मेरी मदद की और सुनिश्चित किया कि मैं सुरक्षित रूप से अस्पताल पहुंचूं। रजत कुमार और निशु कुमार को मेरा धन्यवाद। मैं हमेशा आभारी और ऋणी रहूंगा। इससे पहले उन्होंने एक और ट्वीट शेयर किया जिसमें उन्होंने कहा कि अपने दिल की गहराई से मैं अपने सभी प्रशंसकों, टीम के साथियों, डॉक्टरों और फिजियो को भी आपकी तरह के शब्दों और प्रोत्साहन के लिए धन्यवाद देना चाहता हूं। आप सभी को मैदान पर देखने के लिए उत्सुक हूं। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी मंगलवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए, जिसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य दो रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव नौ सात रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है कन्हैया कुमार, धर्मवीर भक्ता, रंजीत मिश्रा, असरफी मंडल, मृत्युंजय कुमार, शंकर मुखिया, प्रिंस कुमार पीयूष, कुमारी संजना, मुटु रंगीला, बाबूलाल मरांडी, सदुल्लाह पलवी, मोहम्मद नौशद राजा, गौतम राम, उमेश ऋषिदेव, वंदना कुमारी, महेश दास। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, पुआल जलाने वाले किसानों से Bihar सरकार धान नहीं खरीदेगी, सरकार का यह फैसला आपके अनुसार कितना सही है और क्यों? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।